हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे से होंगे। देखिए, आज बाज़ार में तो गिरावट आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। 400 साढ़े चार सौ पॉइंट की डिप आपको नज़र आएगी और इस बीच में आपको तीन या चार Share ऐसे बताऊंगा जिसमें ज़्यादा डाउनफॉल हो सकता। बट इतनी बड़ी गिरावट में भी कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो आपको अपसाइड मोमेंटम दे सकता है। तो बहुत क्विकली इस वीडियो बनाऊंगा। सबसे पहले एशियन पेंट, एशियन पेंट के साथ में बर्जर पेंट्स और एविएशन सेक्टर की दो कंपनीज, इंटरग्लोब एविएशन और स्पाइस जेट, ये चार कंपनीज में आपको गिरावट देखना तय है। अगर मार्केट ऊपर भी चला है ना गैप डाउन के बाद में, फिर भी इन सभी स्टॉक्स पे तेज़ी आपको नहीं दिखेगी, इसमें प्रेशर ही दिखेगा। बिकॉज क्रूड ऑयल 130 डॉलर के आसपास में ट्रेड कर रहा, मतलब आप समझ सकते हैं इसका मतलब बहुत बड़ा इम्पैक्ट होने वाला है जो क्रूड से रिलेटेड कंपनीज़ हैं। तो ये पेंट्स की कंपनी, केमिकल कंपनी और एविएशन सेक्टर, इसमें से कुछ स्टॉक उठा के अपने वॉच लिस्ट पे डाल लें। इसमें आज इंटरडे पे आपको शॉर्ट सेलिंग देखने को मिलेगी और अगर आप शॉर्ट सेल करते हैं तो इन सभी स्टॉक्स के साथ जाना चाहिए। बिकॉज मार्केट अगर आ, अपना गैप डाउन के बाद में रिकवरी कर भी लेता है तो इन सभी स्टॉक्स पे आपको रिकवरी नहीं दिखेगी। इसी के अगेंस्ट में अगर हम लोग बात करेंगे कि पॉजिटिव नोट्स पे कौन से स्टॉक्स ट्रेड करेंगे, तो उसमें से सबसे पहला स्टॉक मैं आपको स्क्रीन पे लगाता हूँ। सबसे पहला स्टॉक होगा ओएनजीसी का। ओएनजीसी ऐसे तो फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन पे आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे कि थोड़ा सा डाउन डाउन साइड में था, बट उस समय क्या हो रहा था, क्रूड ऑयल का प्राइस भी गिर रहा था जिसके वजह से। लेकिन मैं अगर इसका पाँच दिनों का चार्ट स्ट्रक्चर लगाऊंगा तो आपको ग्रीन नोट पे नज़र आएगा ओएनजीसी। क्यों? और मार्केट में कंटिन्यूसली गिरावट थी, बट आपको पाँच दिनों में देखिए इसमें तेज़ी देखने को मिल रहा। स्टॉक में 170 अपसाइड में आपको मोमेंटम दिखा सकता आज के गैप डाउन के बाद में। अगर पाँच दिनों का लो मैं देखूं तो पाँच दिनों का लो है 150 155, इसी के आसपास में खुल सकता है। लेकिन यहाँ से इस स्टॉक पे आपको क्या हो सकती है, आपको यहाँ से एक स्ट्रेंथ देखने को मिल सकता है। तो आज के लिए ओएनजीसी को रिडार पे रखिएगा पॉजिटिव नोट के लिए। इसके साथ साथ आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं कोल इंडिया को। कोल इंडिया भी पॉजिटिव नोट पे जा सकता है एक गैप डाउन के बाद में। और दो और कंपनीज़, एक बीपीसीएल, आईओसी, ये जो यहाँ पे पेट्रोल और डीजल की आज यहाँ पे कुछ बैठक होने वाली है और इसमें प्राइस हाइक के बारे में बात की जाएगी। बिकॉज़ बहुत ज़्यादा महंगा हो चुका है रिफाइनरी और पेट्रोलियम जो सेल करती है उन कंपनीज़ के बीच में, क्योंकि क्रूड ऑयल इतना ज़्यादा बढ़ चुका है। तो ये चार पांच स्टॉक हैं जो पॉजिटिव नोट पे आ सकते हैं और चार पांच स्टॉक जो हमने बताए वो डाउन साइड, मतलब मार्केट कहीं पे भी रहे इन दोनों स्टॉक्स पे, इन दोनों कैटेगरीज के स्टॉक पे जो क्रूड ऑयल को प्ले करता, इसमें एक पॉजिटिव साइड पे रहेगा, एक नेगेटिव साइड पे रहेगा। तो रेडार पे रखिएगा और इंट्राडे पे जो भी पोजीशन बनाइएगा उसे इंट्राडे पे ही स्क्वायर अप करने की कोशिश कीजिएगा, इसे कैरी करके ना जाइएगा, बिकॉज देख रहे हैं ना आप मार्केट में क्या हो रहा है, कुछ भी हो जा रहा है। चार सौ चार सौ पॉइंट की गैप डाउन, दो सौ तीन सौ पॉइंट की गैप अप, और ये चलता रहेगा अभी, बिकॉज 10 तारीख को फिर यूपी इलेक्शन की रिज़ल्ट है और 5 जो अदर स्टेट में हुई है उनकी रिज़ल्ट है। आज यहाँ पे एग्ज़िट पोल आएंगे शाम तक, तो उसका रिएक्शन आपको कल बाज़ार पे देखने को मिलेगा। तो देखिएगा, ये ज़रूर रखिए याद कि कैरी करके ना जाइए, ये ना सोचिए लालच पे कि कल का बड़ा प्रॉफिट, अगर मैं कॉल साइड पे जाता हूँ किसी भी स्टॉक या इंडेक्स का, तो आपको अगर गैप अप होता है तो बड़ा प्रॉफिट देगा, बट उसी के अगेंस्ट में अगर गैप डाउन होता है तो बड़ी लॉस भी हो सकती है। तो पोजिट, पोजीशन कैरी करके ना जाइएगा, ये ज़्यादा सेफ प्ले होगा। तो चलिए, मैं उम्मीद करता हूँ आपको एक अच्छी जानकारी दे पाया हूँ। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। स्टॉक में दी गई इन्फॉर्मेशन सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन और नॉलेज पर्पज़ पे लीजिएगा, ट्रेडिंग आप अपने हिसाब से कीजिएगा। Thank you.